Hello student of very good morning, very good afternoon and very good evening to you whenever you are watching me. Student, आज generally हम लोगों को जो discuss करना है, हमारे छोटे-छोटे terms को discuss करना है, first term होगा हमारे पास azotrops और second term होगा vent of factor, जो की अपने आप में बहुत important है और board में इन पर questions आते ही आते हैं. तो चलिए स्टार्ट करते हैं azotrops से, कि azotrops क्या होते हैं, तो azotrops को समझने के लिए, पहले हमें azotrops के कुछ terms समझने होंगे, उसके बाद हम azotrops को आगे बढ़ा पाएंगे, तो मैं वो terms यहां side में लिख रहा हूँ, फर्स टाम azotrop को क्या होगा, जिसके base मैं azotrop को explain करूंगा, कि azotrops are the binary, these are the binary solution. पहली condition है, ये condition है कि ये binary solution होते हैं, ठीक है azotrop क्या होते हैं, binary solution होते हैं, पहला term. दूसरा, ये इनकी fix composition होती है, और fix composition होने के साथ साथ ये boils जो होते हैं, ये boils at constant temperature. boils at constant temperature constant temperature पर ये boil होते हैं और next अगर हम बात करें तो fractional distillation fractional distillation is not possible fractional distillation is not possible distillation is not possible fractional distillation इसका क्या होता है not possible, possible नहीं है कैसे नहीं है तो अभी सारी बाते मैं आपको बताओंगा वो सारी की सारी बाते हम लोग यहां discuss करेंगे बस आप तोड़ा सा, सारे पहले points को देख लीजे, when, और यहां क्या होता है कि mole fraction, mole fraction of solute, mole fraction of solute in liquid phase, liquid phase, हमेशा बराबर होता है, mole fraction of solid phase, mole fraction of vapor phase, इसी तरीके से mole fraction of solvent, यह solute के moles से हैं, और यह solvent है, mole fraction of solvent in vapor phase बराबर होता है, इस case में, ठीक है, liquid phase, यह liquid phase, LP for liquid phase, vapor phase, ठीक है, अब क्या होता है, मैं आपके एक example से समझाता हूँ, binary solution, एक example मैं आप लोगों को लेता हूँ, उसके बाद मैं समझाता हूँ, आपको clear क्या होता है, सब example ले रहा हूँ, मैं 95% ethanol, 95% aqueous ethanol solution, aqueous ethanol solution, अब यह क्या है, this is the azotrop, this is the azotropic mixture, अब azotropic mixture का मतलब क्या है, आप समझने की कोशिश कीजेगा, कि मेरे पास ethanol है, सबसे पहले हमारे पास ethanol है, अब यह जो ethanol है, ethanol का सबसे पहले हमें बता हूँ नची, यह boiling point, तो ethanol का boiling point होता है, वो 353 Kelvin होता है, ठीक है, और वहीं पर, यह हमारे पास water है, और water का हमारे पास boiling point आप लोगो पता है, 373 Kelvin होता है, ठीक है, अब इन दोनों को हमने आपस में मिला दिया, अब जब हमने इन दोनों को आपस में मिला दिया, तो आपस में मिलाने पर, यह किस चीज का solution बन गया, aqueous solution of ethanol, अब aqueous solution of ethanol, लेकिन यह 95% नही होगी, यह सपोज करो, यह 100% solution है, किसका, 100% solution क्या हूँ, यह 98% कोई भी solution है, यह समय solution है, किसका, एथेन ओल, प्लस water का, अब हम लोगों को पता है, कि क्या होगा, कि अगर temperature का difference होता है, अगर temperature का difference होता है, तो हम fractional distillation कर लेते हैं, आपको याद होगा distillation, fractional distillation, तो temperature का difference होग क्या होगा वो दूसरे container में जैसे आप लोगों को ध्यान हो छोटी classes में आपने देखा और देखा और इस container में solution ले लिया निचे से इसको heat किया तो heat करने पर किया होगा इसमें delivery ट्यूब लगी हुई है delivery की वरी ट्यूप का contact किस से है condenser से और condenser से आगे कौन जुड़ा हुआ है एक नया container ठीक है तो क्या होता है कि जिसका boiling point कम होगा जल्दी वेपराइज होगा और जल्दी जल्दी वैपराइज होगा उसकी वैपर से यहाएंगी गरम वैपर से यहाएंगी, कंडेन्सर का काम होता, उसको ठंडा करना और ठंडा करके यह लिकवीड फ़र्म में यहाँ आजाएगा, तो क्या होगा, कि सारा अलकॉहल तो हमें यहाँ मिल जाएगा, एक ऐसी concentration आती है एक ऐसी concentration जिस पर एक ऐसी concentration जिस पर इन दोनों का temperature boiling point बराबर हो जाता है एक ऐसी concentration जिस पर इन दोनों का boiling point बराबर हो जाएगा वो उस समय जो वो mixture होगा उस समय जो mixture होगा या उस समय उस concentration पर जो mixture होगा उसको बोला जाएगा Azeotropic Mixture Means मैंने क्या गिया मैंने Ethanolic Solution लिया कैसा Aquus Solution में क्या लिया Ethanol लिया Normal Ethanol लिया Normal Water लिया दोनों को आपस में मिलाया क्या बन गया एक Solution बन गया अब मैंने इसकी concentration मैंने जब calculation करी तो मैंने देखा इसका boiling point अलग है इसका boiling point अलग है तो 95% वो concentration थी जिस पर इन दोनों का boiling point कितना आ गया 351.5 351.5 और ये वो boiling point था कि जब इसका भी इसका भी boiling point कितना हो गया 351.5 और इसका water का भी 351.5 कब हो गया जब इसका concentration कितनी ली 95% जब कुछ और थी तो दोनों का लग लग था दोनों का fractional distillation possible था मैंने practically ऐसा situation create करी कि जब मैंने 95% इसकी concentration कर दी तो 95% concentration करने पर इन दोनों का या इस solution का इसके अंदर जो components हैं दोलों का boiling point बराबर हो गया तो वो concentration जिस पर दोनों component का boiling point बराबर हो जाता है उस ऐसी concentration वाले solution को क्या बोला जाता है azotrops आप इसको define करते हैं आप इसको define करने के लिए मैंने जो point लिखे हैं पहली बात कि it is the binary solution means एक ये azotrops वो होते हैं जिसके अंदर केवल एक solute और एक solvent होगा binary means दो यानि हमेशा एक solute को carry करेंगे और एक solvent को carry करेंगे इसके अलाबा कुछ नहीं हो सकता दूसरी बात इनकी fix composition जब binary solution बनाया तो composition क्या हो गई fix और वो composition क्या थी 95% 95% पर ये fix composition आ गई फिर जब ये fix composition आ गई तो उस fix composition पर ये boil हो सकते हैं और constant temperature पर अब ये दोनों क्या होंगे इसी temperature पर boil होंगे ना इस पर ये boil होगा ना इस पर boil होगा अब ये दोनों के इस पर solute or solvent का क्या हो गया constant temperature हो गया जब constant temperature हो गया तो इसका fractional distillation possible नहीं है fractional distillation is not possible is not possible यानि क्योंकि जब constant temperature हो जाएगा तो fractional distillation हो नहीं सकता कि solute का जो mole fraction होता है liquid face में, वो solute का mole fraction liquid face में solute का mole fraction vapor face के बराबर हो जाता है, इसी तरीके जब solvent के mole fraction of vapor face में बराबर हो जाते हैं, तो उस condition में ये point हमें मिलता है और यहाँ पर boiling या distillation करना possible नहीं होता है, और इसी को बोला जाता है azotropic mixture, तो बच्चो azotropic mixture का मतलब होता है एक ऐसा binary solution जिसकी composition भी fix होती है, जो एक constant temperature पर boil होता है और उसका fractional distillation करना possible नहीं हो, तो ऐसे solution को क्या बोला जाता है binary solution, अब मैं इसकी in points के base पर definition आपको लिखता हूँ, चलिए, अब hope आपको समझ में आ गया होगा, अब definition क्या कहती है, तो definition क्या कहती है कि azotrops, इसकी definition क्या कहेगी तो क्या लिखेंगे हम, azotrops are binary mixture, azotrops are binary mixture, having, having same composition, having same composition, in liquid, same composition in liquid and vapor phase, same composition in liquid and vapor phase, and boils at, and boils at constant, boils at constant temperature, boils at constant temperature, are called as azotrops, are called as azotrops, अब देखें definition क्या कह रही है, azotrops are binary mixture, azotrop वो binary mixture होते हैं, वो दो component से मिलकर, जिसमें एक solute और एक solvent होता है, जहाँ पर उनकी composition भी same हो जाती है, यानि concentration दोनों की same हो जाती है, और उनका liquid phase में, और vapor phase में, जहाँ हैं उन्हें आप liquid phase में, mole fraction और vapor phase में, mole fraction क्या है, composition same हो गई, liquid phase में भी और vapor phase में भी, composition same हो जाती है, और boil कहा होते हैं, constant temperature पर, ठीक है, वो क्या कहलाते हैं, azotrops, और एक आप note बना के लिख लिजे, कि azotrops का fractional distillation is not possible, तो azotrops आपको समझ में आ गए होंगे, azotrop एक special तरीके का mixture होता है, एक special concentration वाला mixture होता है, जिसमें, एक particular concentration पर आने पर, solution एक ही temperature पर, solute और solvent दोनों ही एक ही temperature पर boil होने लगते हैं, एक particular concentration का point आने पर, दोनों ही solute और solvent एक ही temperature पर boil होने लगते हैं, और जब उन दोनों का temperature सेम हो जाता है तो वो case क्या बनता है उस case में mole fraction of solute liquid phase और mole fraction of solute vapor phase mole fraction of solvent liquid phase mole fraction of solvent vapor phase बराबार हो जाते है तब वो concentration आती है उस concentration पे जो boiling point होता है वो fix हो जाता है और उस समय fractional distillation करना possible नहीं होता है तो ऐसे mixture को क्या बोला जाता है azotrops अब यह जो azotrops होते हैं यह generally दो तरीके के होते हैं azotrops जो होते हैं बच्चों यह generally दो तरीके के होते हैं अब एक होता है minimum minimum boiling azotrops minimum boiling azotrops azotropic mixture ठीके और दूसरा होता है maximum boiling azotrops एक होता है maximum boiling azotrop अब यह क्या होते हैं तो minimum boiling azotrops और maximum boiling azotrops का example जो मैंने अभी आपको 95% वाला दिया था वो क्या था 95% aqueous ethanol solution यह किसका example होता है minimum boiling azotrops का और maximum boiling azotrop का example होता है 68% aqueous HNO3 solution अब बारी आते हैं कि minimum boiling azotrop mixture का बनता है तो minimum boiling azotropic mixture किसके थू बनाया जा सकता है तो जो solution non-ideal हो जो solution non-ideal हो जो rawds को follow ना करता हो जो solution आपको पता है कि जो solution rawds को follow नहीं करता है वो दो तरीके से हो सकता है एक positive deviated और एक negative deviated तो यहाँ पर minimum boiling azotrops किस से मिलकर बनाया जा सकते हैं तो minimum boiling azotrops positive deviation वाला positive deviated non-ideal solution से हम क्या बना सकते हैं minimum azotropic boiling azotrops ठीक है azotropic solution और जो negative deviation दिखाएगा जो negative deviation दिखाएगा non-ideal solution एक ऐसा non-ideal solution जो negative deviation दिखाता है उससे क्या बनाये जाते हैं उसके थूरू बनाये जाते हैं maximum azotrops या maximum boiling azotrops maximum boiling azotrop बनाये जाते हैं ठीक है clear होता है तो जितने भी example अगर आपसे ऐसे question आता है paper में कि minimum boiling azotrops का कोई example लिखिए तो minimum boiling azotrops उनसे किस से मिलकर बनाये जाते हैं positive deviated solution से तो जितने भी positive deviated solution के examples मैंने आपको पढ़ाये हैं previous video में और मैंने तो trick भी सिखाई है कि कैसे इनके examples याद करने वो सब किसके example हो सकते हैं उनसे क्या बनाये जा सकता है minimum boiling azotrop तो वो सब इसके example हो जाएंगे और जितने भी negative deviated non ideal solution के example होते हैं उन solution से क्या बनाये जा सकता है maximum boiling azotrop और वो सब इसके example हो जाते हैं ठीक है, minimum boiling azotrop ये वाला, maximum boiling azotrop ये वाला, ठीक है, minimum boiling, maximum boiling आपको, hope आपको clear हो गया होगा, ठीक है, अब एक बात और बता दूं यहाँ पर, तो अगर मैं कहूं कि यहाँ, देखे, HNO3 का जो यहाँ होता है, boiling point वो होता है, 359, पानी का तो अभी सबको पता है, 373 होता है, क्योंकि इसका नाम क्या है, maximum boiling azotrop, normally तो इन दोनों का ये होता है, लेकिन जब इन दोनों को आपस में मिलाते हैं, तो एक acid concentration, किसी एक particular concentration पर, इनका boiling point fix हो जाता है, और कितना होता है, क्योंकि maximum boiling azotrop का मतलब है, कि ना तो ये रहेगा, ना ये रहेगा, इन दोनों से भी बढ़के आएगा, तो बढ़के आने का मतलब होता है, 391.5, ये वो temperature होता है, जिस पर constant temperature हो जाता है, और यहाँ पर जो concentration होती है, वो भी fix होती है, और ये temperature भी fix होता है, ना तो इतना पर ये boil होगा, H93, और ना ही water इतने पर boil होगा, अब ये total solution कितने पर boil होगा, 391.5, तो ये क्या इसका, maximum boiling azotrop का boiling point है, इसी तरीके, यानि यहाँ क्या हुआ है, maximum, इससे और इससे हमेशा boiling point क्या हैगा, ज़्यादा, यहाँ क्या हुआ हुआ है, minimum, तो अभी अभी मैंने बताया था, कि C2H5 का कितना होता है, 353, और water, liquid का होता है, 373, जब अभी यह minimum है, तो यह ना तो यह वाला रहेगा, ना यह ले वाला रहेगा, इन दोनों से कम पर boiling point आएगा, तो इस तरीके से azotrop आपका complete हो जाता है, एक बार दुबारा review दे रहा हूँ, कि azotropic mixture और binary solution, जिसमें binary solution होते हैं, और वो जब एक fix composition पर आ जाते हैं, यानि concentration fix हो जाती हैं, तो concentration fix होने पर वो एक constant temperature पर boil होने लगते हैं, और जब वो constant temperature पर boil होने लगते हैं, तो उनका fractional distillation possible नहीं होता है, और जब fractional distillation possible नहीं होता है, तो हम समझ जाते हैं, कि इसका मतलब, जो solute के mole fraction है, liquid face में, उसके vapor face में भी mole fraction के बराबर हो गए हैं, जो solvent के liquid face में mole fraction है, वो vapor face में mole fraction के बराबर हो गए हैं, और जब ये situation create हो जाती है, तो azotrops बन जाते हैं, और acid solution को azotropic mixtures कहा जाता है, Azeotropic Mixture जनरली दो तरीके के होते हैं Minimum Boiling Azeotrop और Maximum Boiling Azeotrop Minimum Boiling Azeotrop किसके थुरू बनते हैं Non-Ideal Solution, कौन से Non-Ideal Solution तो Positive Deviated Non-Ideal Solution से हम क्या बना सकते हैं Minimum Boiling Azeotrop तो इसके जितने example होते हैं आप इसमें यहां लिख सकते हैं और Negative Deviated Non-Ideal Solution से हम क्या बना सकते हैं Maximum Boiling Azeotrop और इसके जितने example हो सकते हैं वो आप यहां लिख सकते हैं इसका Journal Example मैंने आपको दे दिया 68% Aqueous HNO3 Solution Minimum Boiling Azeotrop का और Maximum Boiling Azeotrop का 95% Aqueous Solution Ethanol का, तो देख लिजे आप इसको एक बार देख लिजे अभी अभी हम लोगों ने देखा था कि किस तरीके से Azeotrop को discuss करते हैं Azeotrop हम लोगों ने completely discuss कर लिए अब हम बात करते हैं Went of Factor की तो चलिए स्टार्ट करते हैं Went of Factor अब हम जब Went of Factor की बात करते हैं तो इस Went of Factor को कहा यूज किया जाता है किस टर्म में यूज किया जाता है ये हम लोगों को discuss करना है तो होता क्या है कि हम लोग अभी तक पढ़ते हैं कि जो Colligative Properties होती हैं जो हमारी Colligative Properties होती है Colligative Property directly proportional होती है किसके तो Colligative Property directly proportional होती है हमारे पास किस चीज के तो वो होती है Amount of Solute के Means Amount of Solute के Special Properties होती है जो Amount of Solute पर Depend करती है या Quantity या कहें कि Quantity of Solute पर Depend करती है Nature of Solute पर Depend नहीं करती है For example, मैंने क्या कहा मैंने हमने क्या किया हमने Solvent की Form में हमने Water लिया था यहाँ पर और Water के साथ हम लोगों ने यहाँ पर Glucose 1 mol Glucose हमने इसमें Pour किया 1 mol Glucose जब हमने याँ पर डाला तो 1 mol Glucose में क्या होगा और इसी طریقے से मैंने E Corr Solution बनाया E Corr Solution बनाया मैंने क्या किया यहाँ मैंने Water लिया यहाँ मैंने Water लिया और यहाँ पर मैंने 1 mol Eurea डाला एक Mol Eurea डाला अब हमने वहाँ देखा था कि क्या इनकी properties चेंज आएंगी बिल्कुल नहीं आएंगी क्यों नहीं आएंगी क्योंकि ये किस पर collegative property किस पर depend करती है amount of solute पर और यहाँ solute का amount कितना है one mole, यहाँ solute का amount कितना है one mole nature of solute पर depend नहीं करती है हमें नहीं पता कि वो glucose है या urea है nature क्या है इस बात पर depend नहीं करती है वो तो amount पर depend करती है तो यहाँ पर जो इसकी collegative property होगी वो equal to होगी collegative property of glucose किसके बराबर आएगी collegative property of urea क्यों आएगी तो क्योंकि collegative property amount of solute पर depend करती है और दोनों ही solute का amount similar है, इसलिए colligative property भी similar आएगी, लेकिन problem कहा आती है, problem आती है वहाँ पर, जब हमारे पास कोई ऐसा, देखें, यह solute कैसा था, यह solute था, जो की ना तो association कर रहा है, और ना ही dissociation कर रहा है, non-volatile, यह कैसा था, non-volatile था, non-volatile के मतलब, ना तो यह पानी में जा कर break हो रहा है, और ना ही यह पानी में जा कर add हो रहा है, ठीक है, यह dissolve तो हो रहा है, लेकिन ना तो यह dissociation कर रहा है, और ना ही यह association कर रहा है, तो कोई problem नहीं है, तो हमने त्रीक है सारी qualitative properties निकालना लेकिन जब हमारे पास कोई ऐसा solute आ जाता है जो liquid में जाकर या तो association करे या फिर dissociation करे ठीक है liquid तो मैं बताता हूँ कि या तो अब case क्या बनता है तो या तो अगर हमारे पास कोई solute ऐसा हो जो dissociation करे अब अगर वो dissociation करेगा तो dissociation का पानी लिया और पानी में एक मूल NaCl डाल दिया आपको यहां पर डाल दिया अब वन मूल NaCl डाल दिया तो अब मैं क्या कहूं कि क्या जो इसकी qualitative properties आएंगी इसके और इसके बराबर होंगी तो बिल्कुल नहीं होंगी इन दोनों की property बराबर होंगी आप कहेंगे सर मोल अब सेम हैं अमाउंट सेम है लेकिन सॉल्यूट का नेचर चेंज हो चुका है हम जब डाल रहे हैं यानि हमारा theoretical हम theoretical क्या देख रहे हैं कि हम एक मोल डाल रहे हैं लेकिन जब यह एक मोल इसके अंदर जाएगा तो यह आइंस में ब्रेक हो जाएगा और और कोई भी चीज अपने आप में क्या होती है वन मोल तो यहां हमें इसके अंदर जाने पर क्या मिलेगा वन मोल तो मिलेंगे हमें सोडियम आयंस और वन मोल मिलेंगे हमें यहां पर क्लोराइड आयंस जब हमें वन मोल सोडियम आयंस मिलेंगे और वन मोल क्लोराइड आयंस मिलेंगे तो इसका मतलब क्या होगा कि एक मोल sodium ions और एक मोल chloride ions का मतलब है कि हमें कितना amount मिला 2 mol और डाला कितना था 1 mol तो सीधी सी बात है अब qualitative property ऐसे नहीं आएगी और ये कौन सा case बना dissociation का कि हमारा solute जाकर अंदर dissociate हो रहा है और amount of substance amount of solute बढ़ गया एक mol से कितना बन गया 2 mol तो यहाँ पर qualitative property different आती है अब different qualitative properties को कैसे किया जाए तो उसकी वो किसके help से करते है वेंट of factor की तो वेंट of factor को किस से represent करते है तो वेंट of factor को represent करते है आई से ठीक है आई से अब क्या करते है for example जैसे NACL का मैं case ले रहा हूं तो NACL था NACL जब तूटे गा तो हमें पता है N A plus और CL minus में break होगा suppose करते है time t is equal to 0 पर ठीक है यह 1 mol था और यह जब 0 पर जब भी reaction start ही नहीं होई थी तो यह 0 था और यह भी 0 था ठीक है लेकिन time t is equal to t पर किसी time पर मैंने कहा कि यह पूरा break हो गया जब यह पूरा break हो गया का मतलब यह तो हो गया 0 और जब यह 0 हो गया तो यह कितने बने 1 mol और 1 mol अब जो भी हमारे पास time t is equal to 0 पर होता है उसको हम बोलते है theoretical यह क्या होती है theoretical theoretical value होती है ठीक है तो क्या होगा point of factor i निकालने के लिए मारपा formula होता है i is equal to observed observed qualitative property upon theoretical upon theoretical qualitative property हम इसको ऐसे भी पढ़ते हैं after analysis यानि analysis करने के बाद जब analysis करा जब वो गया तूटा हमने देखा तो after analysis हम इसे क्या लिए सकते हैं after analysis और यह नीचे वाला होता है before analysis analysis करने से पहले तो ऐसे भी हम इसको use कर सकते हैं तो दोनों term में use कर सकते हैं और observed observed का मतलब जो अब हमने observe करी है हमने ये वाली property तो observe करी है और ये वाली property हमने डाली थी जो theory की form में थी तो observed कितनी है देखते हैं i is equal to observe वाला data यह है तो इस सब को जोड़ देते हैं 0 प्लस 1 प्लस 1 और theoretical वाला data यह रहा तो 1 तो क्या आया 2 upon 1 means final क्या आया 2 तो इसकी qualitative property कितनी आई i is equal to 2 i की value कितनी आई 2 तो dissociation के case में तो i की value क्या आ रही थी 1 लेकिन अगर मैं यहां कहूं तो i की value कितनी आईगी यहां i की value 1 ही आईगी यहां i की value यहां आईगी क्योंकि i तो हम उनके लिए use करते हैं जो dissociate या associate होते हैं तो i की value 2i अच्छा यहां से एक और observation निकला कि इसका मतलब है कि अगर dissociation का case हो रहा है यानि कोई solute जाकर break हो रहा है तो वो जितने ions देता है जितने ions देता है i की value भी उतनी ही ही होती है देखो इसने NaCl ने कितने ions दिये Na plus और CCl 2 ions तो i की value कितनी बनी दो ठीक है तो आपको याद रखना है कि अगर कोई strong electrolyte है means जो पूरा टूट रहा है in case of strong electrolyte i is always equal to number of ions produced जितने ions produced होते हैं उतना ही आई आता है अगर वो strong electrolyte है means वो पूरा break हो रहा है तो तो ये तो बना आपका कोन सा case dissociation का case ये case बना आपका dissociation का clear होता है और dissociation में formula क्या है i निकालने का observed colligative property upon theoretical qualitative property या फिर after analysis यानि analysis करने के बाद upon before analysis before analysis करने से पहले तो हमने data रखा और इस तरीक से dissociation का case बन गया अब बारी आती है dissociation के बाद बारी आती है हमारे पास association की तो association के case में देखते हैं क्या होगा association के case में जब हम देखेंगे तो association का मतलब क्या होता है students association का मतलब दो चीजों का जुड़ना यानि दो जैसे ये एक चीज अलग है ये एक अलग है ये दो अलग-अलग चीज़े हैं और इन दोनों को मैंने जोड़ के क्या बना दिया एक तो पहले क्या थी? दो चीज अब क्या है एक चीज, तो दो का आपस में जुड़ना, ठीक है, तो हमें पता है, और नहीं पता तो आपको पता होना चीज, कि जो acetic acid होता है, जब acetic acid को benzene के solution में डाला जाता है, तो acetic acid को benzene के solution में डालने पर, ये दो से क्या बन जाता है, एक, ये दो क्या थे, अलग-अल आने पर association हो गया, अब time t is equal to 0 पर, suppose करते हैं ये कितना था 1, time t is equal to 0 पर ये 1 था तो ये कितना होगा, 0, अभी तो reaction इस्टार्ट ही नहीं हुई है, और अगर हम कहें time t is equal to t पर, आप खुद देखिए, नहीं है नहीं है, ये 2, आब time t is equal to t पर, 2 को किस से compare करोगी 1 से, तो 1 को कितने से compare करोगे अधे से, 2 को हम compare करोगे 1 से, ये 2 हैं, लेकिन ये कितना 1, dimer बन गया 1, जब 2 को equivalent कि रहा हमने 1 के, तो 1 को equivalent करेंगे half से, तो हमने कहा कि अगर suppose करते हैं हम लोग, कि अगर यहाँ 예 1 है, यह 0 बना और अगर मैं कहा हूँ time t is equal to 0 पर time t is equal to 0 पर यह आपको total amount निकाल के दिखाता हूँ नहीं तो confused होगे मैं कहता हूँ यह 100 था initially time t is equal to 0 पर यह 100 था तो यह कितना था 0 तो यह कितना था 0 अब मैंने कहा कि time t is equal to 0 पर इसमें से 50 बाहर चला गया 50 बाहर चला गया यानि 50 कितने में convert हो गया 50 आधा इसका आधा dimer बन गया जब इसका आधा dimer बन गया तो यहां कितना बनेगा 2 से 1 बनता है तो 50 से कितने बनेंगे 25 बनेंगे या नहीं आप खुद देखिए ना कि 100 atoms थे 100 atom कब थे यानि हमने 100 compare कब करे जब यह 2 थे यह 100 थे तो तब यह 0 थे जब 100 में से 50 चले गए 100 में से 50 चले गए तो कितने बनेंगे आधे क्यूं क्यों क्योंकि जब 2 से 1 बनता है तो 50 से कितने बनेंगे 25 दो से 1 बनता है दो molecule जब आपस में dimer होते तो एक बनाते हैं तो 50 निकले तो यहां कितने बनेंगे 25 क्योंकि 2 से एक बनता है तो 50 से 25 बनेंगे तो लगा दीज़े i की प्रोपर्टी i क्या होता है observed observed qualitative property upon theoretical theoretical qualitative property तो observed कितनी है हमारे पास 100 minus 50 plus 25 और theoretical जो t is equal to 0 पर होती हो theoretical होती तो upon 100 यानि आप इसे solve करो किते जाएगा 75 upon 100 और या जाएगा आपका 0.75 0.75 तो इसका मतलब क्या है कि association के case में i की value हमेशा हमेशा i की value किते से आई है 1 से कम तो association के case में i की value हमेशा less than 1 आएगी dissociation के case में i की value हमेशा above than 1 आएगी एक तो ये observation भी आपको पता होना चाहिए तो dissociation के case में i ये है Association के case में I यह है Dissociation के case में I key value हमेशा ज़ादा आती है Association के case में I key value कम आती है जब हमें I nikालना आ गया आप इसको पहले इसको देख लिजै फिर मैं आगे बताता हूँ देख लिज़ी आप इसको होप आप ने इसको देख लिया होगा अब मैं इसमें थोड़ा सा रब कर रहा हूँ तो मैं यह कह रहा हूँ कि जब हमें I निकालना आ गया बच्चो जब हमें I find करना आ गया तो I find करना जब हमें आ गया तो आप देखिए अब हम क्या कर सकते हैं अब अगर हमें कोई ऐसा solute मिले कोई association वाला या dissociation वाला तो हम क्या करेंगे हम उसमें into I की value निकालके उसकी value कर देगे I इसी तरीके से हमने elevation in boiling point पड़ा था Kb into M तो हम इसमें भी क्या कर देंगे into I चाए association का case हो या dissociation का association भी सिखा दिया अभी dissociation भी सिखाया है association भी सिखाया है तो अगर हमारे पास हुआ TF वाला case यानि depression in freezing point का तो KF into M into I कर देंगे और colligative property वाला हुआ यानि osmotic pressure वाला हुआ तो pi is going to CRT into I तो सब में I की multiply हो जाती है अगर हमारे पास कोई non volatile solute ना होगे ऐसा solute होता है जो associate हो रहा है तो चलिए ये बात clear हो गई जब ये सारी बाते clear हो गई तो अब हम बाते करेंगे किस बात में कि final observation क्या है एक हमारा final observation के लिए हमें एक chart form करेंगे तो chart form में मैं आहां लिख रहा हूँ I का amount, I का effect क्या होगा ठीक है association, case देखेंगे association का है या dissociation का है ठीक है तो अब देखें अगर case हमारा है dissociation का यानि हमारे क्या हो रहा है dissociation कोई solute एक से दो या दो से चार बन रहा है बढ़ रहा है तो dissociation के case में conclusion अभी हमने find क्या कि I की value always greater than I g1 I की value always greater than I g1 तो case तो हो गया ये अब हम कहेंगे कि qualitative property पर क्या effect पढ़ेगा तो qualitative property directly proportional to क्या होती है amount of solute जब amount of solute बढ़ रहा है एक से दो बन रहा है तो qualitative property भी क्या होगी increase तो अगर case बन रहा है dissociation का तो qualitative property की value हमेशा increase होगी I की value हमेशा एक से ज़्यादा आएगी qualitative property की value तो हो गई increase clear हो गया qualitative property की value क्या हो गई increase amount of solute आप मुझे बताइए amount of solute solute का amount बढ़ेगा या घटेगा अभी अभी देखा dissociation के case में एक मोल से दो मोल बन रहा है तो amount of solute क्या होगा increase amount of solute क्या होगा increase molar mass molar mass क्या होगा भई molar mass बताइए आप मुझे molar mass increase होगा या decrease होगा molar mass increase होगा या decrease होगा qualitative property बढ़ी amount of solute भी बढ़ा क्या molar mass बढ़ेगा या घटेगा आप मुझे खुद बताइए कि molecular weight अब बढ़ना चाहिए या घटना चाहिए सोची ज़रा आप इसको बारे में इसको मैं अभी दो मिनिट के लिए छोड़ा हूँ तब तक आप सोची है मैं आगे बढ़ता हूँ अगर हम association का case कर रहे हैं और हम कहरे हैं I association के case में हमने देखा था I lesser than 1 होता है तो I lesser than 1 होगा यानि I की value हमेशा हमेशा एक से कम आएगी अगर case हमारा हो रहा है association का association का मतलब है कि वो घट रहा है तो amount of solute कम हुआ है दो से मिलके एक हो गए है जब amount of solute कम हुआ है तो colligative property भी कम होगी decrease हो जाएगी amount of solute की बात करूँ तो वो भी कम हो जाएगा और जब वो भी कम हो जाएगा तो molar mass पर क्या effect पड़ेगा अब बताइए क्या होगा आपने हो वाला सोच लिया होगा तो आप देख लिजे यहाँ पर dissociation के case में molecular weight घट जाता है decrease हो जाता है और association के case में molecular weight बढ़ जाता है ठीक है देखो NACL था तो इसका molecular weight कितना था 58.5 अगर आप निकालतो है नॉर्मली थेोरिटीकल लेकिन यह dissociate हो गया अब यह 58.5 थोड़ी रह गया तो टुकडों में तूड़ गया यानि कम हो गया इसका अलग हो गया इसका अलग हो गया तो टुकडों में तूड़ गया यानि molecular mass क्या हो गया कम association के case में कहा था कि यह था CH3CWH इसका कोई molar mass था ठीक है और यह जाके दो का एक बन गया तो कुछ जुड़ा है जब जुड़ा है तो molecular weight बढ़ेगा तो यहाँ पर इस case में molecular weight बढ़ता है और इस case में molecular weight घड़ता है यह भी आपको पता होना चाहिए यह chaarट बहुत important है यहाँ से conclusion और भी निकल रहा है कि summolar mass के inversely proportional होती है और kolligative property यहाँ भी molar mass के inversally proportional होती तो collective property molar mass के inversally क्यों होती है proportional molar mass होती है या नहीं होती है क्यों हमें दिख रहा है साफ और अगर यहां दिख रहा है तो हमें एक formula और बना सकते हैं कैसे हमने i is equal to लिया था observed colligative property observed colligative property upon theoretical colligative property theoretical colligative property obsessed colligative property कोई भी collegative property है वो molar mass के तो reverse होती है तो मैं क्या रखे तो मैं इसके लिए क्या formula बन सकता है observed colligative property molar mass के reverse है किसके तो reverse का मतलब क्या होगा देखो अब हम इस formula से हम ये भी प्रूव कर सकते हैं कि i is equal to theoretical theoretical molar mass upon observed molar mass upon observed molar mass ये कैसे किया तो ये जब इसके ये एक दूसरे के inversely proportional है observed किसके होगा observed theoretical के बराबर है theoretical observed के बराबर है क्योंकि ये एक दूसरे के inversely proportional है तो एक formula हमारा यहां से आ गया, अगर molar mass के case में I निकालना है, अगर molar mass दिया और तब I find करा रहा है, तो I is equal to theoretical molar mass upon observed molar mass लगाएंगे, और observed colligative property upon theoretical colligative property, और मैंने अभी बताया तो observed को हम क्या कह सकते हैं, after analysis upon before analysis, इस तरीके से हम complete कर लेते हैं, अब पहले आप इसको देख लिज हो, तो क्या होगा, तो formulas कैसे निकलेंगा, यानि formula, अगर हमें formula यूज करना हो, तो कैसे हम उसको derivate करते हैं, आप इसको देखिए, फिर formula को यूज करते हैं, देख लिजे आप इसको, student, अभी अभी हम लोगों ने देखा था कि किस तरीके से आई, यानि event of factor निकाला जाता, observed colligative property, अब ओन theoretical colligative property, और molar mass के case में हमने देखा था, theoretical molar mass upon observed molar mass, अब हम, अगर हमारे पास ये सारी बाते कब थी, जब कोई चीज associate हो रहा है, solute या dissociate हो रहा है, और weak electrolyte है, ओ स्रोंग electrolyte है, strong electrolyte का मतलब, जब वो dissociate हो रहा है, तो पूरा टूट रहा है, और जब वो associate हो रहा है, तो सारे particles आपस में जुड रहे हैं, लेकिन अगर हमारे पास कोई weak electrolyte हो, तो weak electrolyte आप लोग जानते हैं, फिर भी मैं review देते था हूँ, एक ऐसा solute, जो complete ionize तो हो, टूटे तो, य हमें क्या निकालना होता है, student, alpha, और alpha होता है, DOD, DOD फिर means degree of dissociation, ठीक है, degree of dissociation की molecule कितना तूटा, या फिर degree of association की molecule कितना जुडा, तो उसे क्या बोलते हैं, alpha, अब अगर हम alpha बोलते हैं, और उसके लिए, weak electrolyte के लिए, अगर हम कहें कि in case of weak electrolyte, अब weak electrolyte ले रहे हैं, पहली ब और हैं हमारे पास weak electrolyte, तो हम क्या करेंगे, suppose करते हैं हमारे पास कोई x है, और x कितना है, n है, xl, कोई molecule है, ठीक है, जब यह तूटेगा, तो यह सारे के सारे molecule दे देगा, जब यह तूटेगा, तो यह nx होना चाहिए था, ऐसे तूटेगा, लेकिन, क्या हुआ हुआ है, ह यानि किसी time t पर, यहां से alpha निकला, यानि पूरा नहीं टूटा है, कुछ टूटा, तो जितना यहां टूटा, उतना ही यहां बनेगा, और यहां देखे, इतने atom से n atom बनते हैं, तो alpha से कितने alpha बनेंगे, n alpha, आर यह बात समझ, इतने atom से यह 1 है, 1 से n बनते हैं, आप यह सम करें, एक से n बनते हैं, तो n से कितने बनेंगे, n से reverse हो जाएगा, इसी तरीके से, तो 1 में से alpha निकला, तो यहां n से, एक n से, देखे, एक n से n बन रहे हैं, तो alpha से कितने बनेंगे, n alpha, अब alpha से n alpha बनेंगे, तो हमारे पाब क्या है formula, observed, observed qualitative property, upon theoretical qualitative property, अब observed कितनी हैं, यह व upon theoretical qualitative property का data क्या है, 1, तो हमने कर दिया 1, अब i is equal to 1 minus alpha plus alpha हो गया, तो i is equal to 1 minus alpha plus n alpha हो गया, अब अगर यह हो गया, तो मैं यहां से क्या करूँ, मैं यहां से, i is equal to 1 plus positive alpha यहां से common ले लूँ, तो यह क्या बचेगा, यहां बच जाएगा आपका, 1 minus alpha, अंदर बच जाएगा 1 minus n, और अगर यह 1 minus n बचा है, यानि i is equal to 1 minus alpha n plus x बचा, यानि alpha बचा हो गया, अब अगर मैं इस 1 को इधर ले आउँ, तो यह क्या हो जाएगा, i minus 1 is equal to alpha 1 minus n होगा या नहीं, और इस 1 minus को भी इधर ले आउँ, तो क्या हो जाएगा, actual मैं alpha is equal to i minus 1 upon 1 minus n, तो यह formula आ गया, किसके लिए alpha, और यह alpha क्या है, degree of dissociation, कि कितना तूटा, अगर हमें यह पता करना है, कि कोई molecule, weak electrolyte कितना तूटा, तो weak electrolyte के लिए alpha निकालना होता है, alpha कैसे निकल था, i minus 1 upon minus n, अब i क्या है यहाँ पे, तो i तो आपको पता है, event of factor, ठीके, n क्या है, number of particles, कि particles कितने तूटे या कि इतने जुड़े, वो हमें देगा, तो हम यहाँ सारी values पूट करेंगे, और alpha find कर लेंगे, तो यह किस के लिए alpha निकालने हुआ, weak electrolyte के लिए, कहाँ पर dissociation के case में, अब यहीं पर मैं करता हूँ, association का case, अब association के case में हम कहारे, n atom थे, यानि 100 atom थे, suppose करते हैं, और 100 से मिलके, यह क्या बन गया, यह atom थे, यह molecule में convert हो गया, ठीक है, यह action हो गया, ठीक है, यह atoms थे, अब यह atom मिलके आपस में क्या हो गया, combined हो गया, यह molecule बन गया, अब अगर यह molecule बन गया, तो हम कहारें, t is equal to 0 पर, यह suppose करते है 1 होगा, तो यह 0 होगा, मैं कहारा हूँ, t is equal to t पर, suppose कर करते हैं बन में से अलफा निकला है अब आप खुद देखिए ऐन से 1 बनता है और से 1 बनता रहा कितना बनेगा बस यही बात समझनी है जो एन से वन भेनता है तो यह कितने हैं बनता है तो अगर यहां से alpha निकलता है तो कितना बनेगा alpha by n बनेगा ठीक है और लगा दीजिए qualitative property i is equal to observed observed qualitative property upon theoretical qualitative property अब observed qualitative property हमारे पास कुन सी है ये वाली तो लिख दीजिए 1 minus alpha plus alpha upon n theoretical के उन सी है theoretical पूरा नहीं लिखा है तो theoretical कितनी थी 1 जो time t is equal to 0 पर होती है वो मैं बार बार बोल ला is equal to अगर मैं कहूंगा तो ये बन गया 1 minus alpha plus alpha plus 1 ये बचाया नहीं बचाया अब अगर ये बच गया तो आप क्या करो इस 1 को इधर भेज दो तो i minus 1 या आप ऐसा करो इस वाले data को इधर आज भेज दो और इसको इधर भेज दो तो ये positive हो जाएगा alpha plus alpha upon n is equal to i sorry 1 minus i हो अब ये हो गया अब इसको मैं multiply में करूँ तो क्या हो सकता है alpha n plus 1 upon n is equal to 1 minus i हो सकता है या नहीं हो सकता है अब अगर ये हो जाएगा तो ये n इधर multiply में जाएगा और ये 1 n plus 1 upon में चला जाएगा तो क्या बचाएगा alpha is equal to 1 minus n 1 minus i into n upon n plus 1 ठीक है, n plus 1 यानि अगर यह ना दिख रहा हो तो मैं या लिख देता हूँ तब इसको solve करेंगे या यह alpha यहीं छोड़ेंगे यह n उपर multiply में जाएगा, n plus 1 नीचे आएगा तो alpha is equal to हो जाएगा 1 minus i into n upon n plus 1 ठीक है, तो यह alpha निकालने का, यह degree of association, अब इस case में यह alpha क्या है, degree of association, association के किस में से बोलेंगे कितना associate हुआ तो यह degree of association है, 1 minus i into n upon n plus 1, यह degree of association निकालने का case है, weak electrolyte के लिए degree of association यह अलफा निकालने के लिए यह होता है strong weak electrolyte के लिए association के case में weak electrolyte के लिए dissociation के case में alpha निकालने का formula आगया हमारे पास i minus 1 upon 1 minus n i went of factor है n यहाँ पर number of particles है same यहाँ पर है n यहाँ पर number of particles है i यहाँ पर went of factor है अब इनको कैसे apply करते हैं तो अभी हम वो numericals में सीखेंगे अभी आप यहाँ तक रखें मिलता हूँ आपसे next video में thank you very much